तू हेलो फ्रेंड्स फिर से स्वागते आप सभी कापके अपने इस यूटूब चैनल एजजेट टैक में दोस्तो आज के इस वीडियो में बताने वाला हूँ MX Player की ऐसी खूफिया सेटिंग के बारे में जिससे दोस्तो बहुत ही ज़दा लोग को इसके बारे में पता नहीं है दोस्तो अगर आप Android फॉन या iOS फॉन चलाते हैं और वहाँ पर आप MX Player एप को डाउनलोड गर के दोस्तो वहाँ पर आप कुछ भी चलाते हैं वीडियो देखते हैं और उसके अंदर कहीं सारी सेटिंग्स होती हैं जिससे दोस्तो आपको पता नहीं होता है तो दोस्तो आज के इस वीडियो को लास तक देखेंगे तो आपको खुफिया सेटिंग के बारे में पता चलने वाला है जिससे दोस्तो बहुत ही ज़्यादा यूसफूल है तो दोस्तो इस वीडियो को लास तक भीना स्कीप किये जरूर से देख लेना और अभी तक चैनल क को subscribe नई किया है तो चैनल को जोड़े से subscribe कर दिना और बेल आइकन जरूर दबा देना तोग दुस्ते यहां पर बेल आइकन दबाने के बाद अब हम यहां पर वीडियो को स्टार्ट करते हैं आपको क्या करना आपको अपности were एप को ओपन तो दोस्तों इसमें क्या करना है कि आपका यहां पर जो भी है जैसे कि यहां पर एक वीडियो है इसका साइज कितना है तो यहां पर आप कैसे सो कर सकते हैं यहां पर आपको केवल वीडियो से इतने वीडियो से इसके साइज नहीं सो हो रहा है तो कैसे दोस्तों इनका साइज आप यहां पर सो कर सकते हैं इसके लिए दोस्तों यहां पर ऊपर के तरफ यह box का option होगा इस पर आपको क्लिक करना है दोस्तों यहां पर हम क्लिक करते हैं क्लिक करने के वाद दोस्तों नीचे आपको देखने को मिलेगा तो simply दोस्तों यहां पर आपको इस वाले arrow पर क्लिक कर न वारतन है तो दोस्तों यहां पर आपको देखने को मिलेगा साइज साईज का आप्शन आपको साइज पर टिक करके डन कर देना है डन करनेывать दोस्तों आप यहां पर हमारा यहOoh होने लगा है कि यह हमारे कितने MB का है, यहां पर देख से थे 3.3 MB का है, 594 MB का है, 38 MB का है, 200 MB का है, और नीचे भी आपको देखने को मिलेगा 1 GB का है, इस तरह से, तो दोस्ते यहां पर हमारा option यहीं पर भी हमारा सो जाता है कि कितना size है, और दोस्ते यह हमारा first trick था, and दोसरे setting यहां पर मैं आपको बताने वाला हूँ, कि अगर आप दोस्तों अपने phone में, MX Player पर आप videos देखते हैं, online games खेलते हैं, या टकाटाक या music सुनते हैं, तो दोस्तों क्या होता है, आप यह सभी करते हैं, तो आपका जो phone का net हो तो वो बहुत ही जल्दी खतम हो जाता है तो दोस्तों कैसे आप इस तरह से कर सकते हैं, कि आप पुरे दिन पर, आप MX Player में, यह सभी आप videos देख लें, और फिर भी आपका net न खतम हो, तो क्या करना है दोस्तों, ऊपर की तरी फिर आपको 3.0 options देखने को मिलेगा, इस पर आपको क्लिक करना है दोस्तों, क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, यहाँ पर online settings, यहाँ पर आपको simply settings पर क्लिक करना है, यहाँ पर मैं settings पर क्लिक करता हूँ दोस्तों, करने के बाद यहाँ आपको 3.0 options हो जाएगा, तो क्या करना है दोस्तों, यहाँ पर आपको 3.0 options पर देखने को मिलेगा, enable data savers मतलब कि दोस्ते हैं आप आप online वीडियोस देखते हैं दोस्ते आप दिन वर भी आप वीडियोस देखेंगे फिर भी आपका net नहीं खतम होगा तो इसको इस सिंप्ली आपको enable कर देंगे यह करने को दोस्ते आपका net जल्दी खतम नहीं होगा दोस्तों यह हमारा second होगा end मैं आपको third setting बता देता हूँ जो बहुत ही ज़्यादा धमाकेदार है दोस्तों जिस्ते दोस्तों आपको कोई भी app download नहीं करना होता है बता देता हूँ तिसरा setting क्या है अगर दोस्तों आप अपने whatsapp को चलाते हैं वोटसप चलाने का दोस्तों यहां पर आपको यो भी status होता है जिस भी status को आप देख लेते हैं आपको वो status अच्छा लगता है तो आप उसे download करना चाते हैं तो दोस्तों उसके लिए क्या होता है आप किसी और app को download करके आप उसे download कर सकते हैं लेकिन दोस्तों यहां पर आपको MX Player में क्या देखने को मिलता है कि अप whotsapp status को download कर सकते हैं विल्कुल easily तरीके से तो दोस्तों कैसे आप वोटसप status को download करना है तो यहां पर आपको क्या करना है उपर के तरफ इस पर आपको click कर देना है दोस्तों यहां पर मैं क्लिक करता हूं क्लिक करने के बाद यहां पर आपको देखने को मिलेगा WhatsApp status saver इस पर आपको क्लिक करना है तो simply दोस्तों यहां पर आने बाद यहां पर नीचे के तरफ आपको देखने को मिलेगा open whatsapp इस पर आपको click करना है दोस्तों click करने के बाद आपको क्या होगा आपको जो भी वह status download करना होगा उस status को आपको पूरा last तक देखने के बाद यहाँ पर आपको back करेंगे तो यहाँ पर आपको वीडियो status यहाँ पर देखने को मिल जाएगा तो दोस्त इस तरह से आप बिना किसी एप को download के आप whatsapp status को download कर सकते हैं तो यहाँ पर हमें यह features देखने को मिलता है जो बहुत ही ज़्यादा खोफिया है बहुत ही ज़्यादा लोगों को पतन नहीं होता है और दोस्तों मैं आप चौता setting बता देता हूं जो आपको लिए बहुत ही ज होता है तो आप उसे चाहते कि वह आपका हाइड हो जाए तो कैसे दोस्तों आप इस प्राइवेट वीडियो को हाइड कर सकते हैं जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं आपर हमारा जो है यहाँ पर download को यहाँ पर हाइड करना चाहता हूं तो दोस्तों कैसे करना है तो इस पर प्रेस करना है दोस्तों प्रेस करने के बाद नीचे आपको यहां पर पैंसिल को ऑप्शन देखने को मिलेगा पैंसिल पर क्लिक करना है क्लिक करने कब दोस्तों अब यहां पर आपको क्या करना है यहां पर रिनेम यहां पर आपको फॉर्स्ट में यहां पर डॉट डाल देना है ध्यान से दोस्ते हैं पर देख लेना तभी आपको समझ में आएगा तो यहां पर रहोगा को क्लिक कर करने का दोस्ति हैं यहां पर हंपार उट्अ क्या हाई्ट हो चुका है क्या सब्सक्राइब अगर आपको विडíb़ दखना है और दोबार आपको उसे Unhide करना है तो दोस्तों क्या करना है आपको सिंपली उपर के तरफ यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा इस पर क्लिक का देना है 3 colleagues पर यहां पर क्लिक करते हैं तो दोस्तों इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है यहां पर आपको सेटिंग पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहां पर आपको देखने को मिलेगा लोकल प्लेयर सेटिंग डाउनलोड सेटिंग तो आपको क्या करना है को लाश्ट में आ जाना है लास्ट में आने कि बाद दोस्तों यहां पर आपको एक option हो रहागा थो फाइल एंड फोल्डे के तो इस पर आपको टिक कर दिंगे टिक करने के बाद दोस्त अब हमारे जो हैड़ फाइल था वो फिर से अन हाईड हो जाएगा तो यहां पर दीसे हैं यहाँ थिसे यहां पर डॉप सफेधा किसी फाइल कर सकते हैं तो दोस्तों यहां पर शत्रुनियार जी यहीँ पर यह सो का और आपका फाइल में जोन नहीं होगा अगर दोस्तों आप को करना है तो क्या करना यहाई करने कदने कूसि आपको इस पर फाइल मंधेजर वाले जगें आल हना है पर में यह इस होग अब यह गीरेख04 सकते हैं ये बहुत ही जादा लोगों को पता नहीं होता है इस तरह से दोस्तों आप अपने फोन में ये सबी सेटिंग कर सकते हैं MX Player में जो दोस्तों बहुत ही लोगों को पता नहीं था तो दोस्तों ये सेटिंग आपको अच्छी लगी हुई हो तो वीडियो को जोड़ से लाइक कर देना चनल को सब्सक्राइब और वेल आइकन जरूर दवा देना